राम नगरी में राम जनम भूमी पर बन रहे भब्ब मंदर के भूतल पर पहुँचने के लिए सरधालों को 32 सीडियों का सहरा लेना पड़ेगा भूतल समेत इन सीडियों की साथ सज्जा का काम अंतिम दोर में है सीडियों के बीचों बीच संग मरमर की नकासी दार रेली लगाई जा रही है राम मंदर की एक एक दिवार पर उकेरी गई कलाकरतियों को देख भक्त निहाल होंगे रेलिंग की खुबसूरत नकासी देखते ही बन रही है कमल की आकरती से युकती ये रेलिंग दो पंक्तियों में लगाई जा रही है इनी सीडियों के सहारे भक्त सिंग द्वार के चबूतरे तक पहुँचेंगे सिंग द्वार के बाद भक्त सीधे भूतल में परवेश कर पाएंगे इसी भूतल पर गरब गरह है मंदपों से होते हुए जाम भक्त ग्रब ग्रहे के करीब पहुँचकर राम लला का दर्शन पासकेंगे राम मंद्री जैसे जैसे आकार ले रहा है वैसे वैसे उसकी खुशूर्टी निखरती जा रही है भूतर पर साज सज्जा के करम में फर्स पर काम के साथ ही इस्तंबो पर भी काम तेजी से चल रहा है राम मंद्री के भूतर का काम लगभग पूरा हो चुका है अब के वल साज सज्जा ही बाकी है साज सज्जा वहां इस्तंबो के साथ ही यहां काम पूरा हो जाएगा फिलहाल फर्षवास्तंभों का काम युद्यस्तर पर चल रहा है पर्थमतल का धाचा पूरा करने में इंजिनियर जुटे है बड़ी-बड़ी क्रेन से मंडपो को आकार दिया जा रहा है दिसंबर के अंतिम हफ्ते तक भूतल पर्थमतल पूरा करने का लच्छ है विश्वास वही रवतार नहीं